Welcome to Luniyal Classes. Students, जैसा कि आपको पता है हमारा economics का chapter 2 sectors of Indian economy चल रहा है, जिसमें अब तक हम डिस्कस कर चुके हैं primary, secondary and tertiary sector, historical change in sectors, comparing three sectors where most of the people employed, importance of tertiary sector and organised and unorganised sector. आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं ClassificationofSectorsonthebasisofOwnership, जिसमें हम बात करेंगे public sector and private sector की। आपको इस चैप्टर के MCQ का लिंक और नोट्स नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो।
आज के इस topic ClassificationofSectorsonthebasisofOwnership of assets में हम economic activities को टू Sectors में डिवाइड करेंगे, public sector and private sector. Public sector उस सेक्टर को कहते हैं जिसमें आने वाली इंडस्ट्रीज का ऑनर गवर्नमेंट होती है। गवर्नमेंट ही इन इंडस्ट्रीज को कंट्रोल और मैनेज करती है। For example Indian Railway, post office, BHEL, BSNL, MTNL etcetera. Public sector में आने वाली इंडस्ट्रीज का मेन मोटिव या पर्पस सोशल वेलफेयर होता है। इसी की वजह से यह अपने यहाँ काम करने वाले सभी वर्कर्स को सभी तरीके की फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करती हैं, जैसे कि good working environment, paid leaves, medical facilities, transport facilities, provident funds etcetera. Private sector में आने वाली इंडस्ट्रीज़ वह इंडस्ट्रीज़ होती हैं जिसका ऑनर या मालिक एक पर्टिकुलर पर्सन होता है या ग्रुप ऑफ पर्सन होता है। इस टाइप की इंडस्ट्रीज़ में इंडस्ट्री का कंट्रोल, उसका मैनेजमेंट सभी कुछ एक पर्सन के हाथ में होता है, जैसे Tata Iron and Steel Company Limited, इसको टिस्को भी कहते हैं, Reliance Industry Limited, Hindustan Lever, ITC, Mahindra and Mahindra जैसी बहुत सी ऐसी इंडस्ट्रीज़ हैं जो private sector में आती हैं। Private sector में आने वाली इंडस्ट्रीज़ का मेन पर्पस या मोटिव होता है प्रॉफिट अर्न करना। So this is the big difference between the public sector industry and private sector industry. That the public sector industries main purpose is public welfare. On the other side, private sector industries main purpose is profit making. आपके इस टॉपिक से रिलेटेड एग्जाम में टू क्वेश्चंस मोस्टली आते रहते हैं, जिसमें फर्स्ट क्वेश्चन है Why several services need by the society will not be provided by the private sector at a reasonable cost. It means society के द्वारा ज़रूरत की जो सर्विसेज हैं वो private sector reasonable cost पर क्यों प्रोवाइड नहीं करा पाता है, उसके रीजंस आपको बताने हैं। इसमें फर्स्ट रीजन है the main objective of the private sector is to earn profit and not welfare of the people. जैसा कि हमने अब तक पढ़ा कि जो private sector होता है उसका मेन पर्पस या इस सेक्टर में आने वाली इंडस्ट्रीज का मेन मोटिव होता है प्रॉफिट अर्न करना, ना कि Public की वेलफेयर करना। इसी वजह से यह अपनी सर्विसेज को हाई कॉस्ट पर सेल करते हैं और इसकी वजह से इनको ज़्यादा प्रॉफिट होता है। सेकेंड रीज़न है हमारी सोसाइटी को ऐसी बहुत सी सर्विसेज की ज़रूरत होती है जिनको प्रोवाइड करने के लिए लार्ज अमाउंट में मनी स्पेंड करनी पड़ती है या मनी खर्च करनी पड़ती है। For example, irrigation through dams, construction of roads, bridges, railways etcetera. तो इन सब सर्विसेज को प्रोवाइड करने के लिए बहुत ज़्यादा मनी इन्वेस्ट करनी पड़ती है और किसी एक इंडिविजुअल पर्सन या ग्रुप ऑफ पर्सन के लिए इतनी ज़्यादा मनी इन्वेस्ट करना पॉसिबल नहीं हो पाता है। तो इस तरीके के हाई इन्वेस्टमेंट वाले एरियाज में अक्सर Public sector ही ज़्यादा इन्वेस्ट करता है private sector के बजाय। नेक्स्ट आता है private sector will charge high for the use of this services. और अगर कभी-कभी कुछ Private इंडस्ट्रीज इनमें से कोई चीज़ अगर कंस्ट्रक्ट कर भी देती हैं तो उसके बदले में वह Public से हाई चार्जेस लेती हैं। नेक्स्ट, और कभी-कभी Public sector को इस तरीके की सर्विस प्रोवाइड करने के बाद कुछ प्रॉब्लम भी फेस करनी पड़ती हैं, जैसे कि इन सर्विसेज के यूज़ के बदले में वो जो चार्जेस कलेक्ट करते हैं उसका कलेक्शन का काम ही बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर किसी कंस्ट्रक्शन कंपनी ने कोई फ्लाईओवर बनाया और उस फ्लाईओवर में उसने अपनी, अपनी मनी इन्वेस्ट की, तो जो भी उस फ्लाईओवर का यूज़ करेगा उसको कुछ टूल टैक्स जैसा कुछ देना पड़ेगा। लेकिन कभी-कभी इन Private कंपनीज को इन फ्लाईओवर्स के बदले में टूल टैक्स कलेक्ट करना ही अपने आप में एक बिग प्रॉब्लम हो जाती है। नेक्स्ट रीज़न है कि private sector जिन स्टेट्स या रीजन में इंडस्ट्रीज स्टैब्लिश करता है वह उन्हीं स्टेट्स में करता है जहां पर उसको ज़्यादा प्रॉफिट होने के चांसेस होते हैं।
और इस वजह से किसी एक पर्टिकुलर स्टेट का ही ज़्यादा डेवलपमेंट हो जाता है और दूसरा स्टेट जो है अनडेवलप्ड रह जाता है या बैकवर्ड हो जाता है। तो वह न्यू इंडस्ट्रीज लगाते समय कंट्री के एवरी स्टेट का डेवलपमेंट ना देखकर अपना प्रॉफिट देखता है कि उसे कहाँ कम लेबर में, कम कॉस्ट में उसका प्रोडक्शन हो पाएगा। जबकि गवर्नमेंट जब इंडस्ट्री लगाती है तो वह यह कोशिश करती है कि उन स्टेट्स में इंडस्ट्रीज लगाई जाएं जो स्टेट अंडर डेवलप्ड हैं या बैकवर्ड हैं। इस तरह से पब्लिक सेक्टर इंडस्ट्रीज जो हैं वो रीजनल इनडिस्पैरिटी को दूर करती हैं, जबकि private sector सिर्फ अपने प्रॉफिट को ध्यान में रखकर ही अपनी इंडस्ट्रीज स्टैब्लिश करता है। तो इस तरीके से हमने देखा कि ऐसी सभी एरियाज जिसमें हैवी मनी का इन्वेस्टमेंट होता है या हैवी स्पेंडिंग होती है, उन सभी एरियाज में private sector इन्वेस्ट नहीं करता है, जबकि पब्लिक सेक्टर उसे इन्वेस्ट करता है और उसकी यह कोशिश रहती है कि अफोर्डेबल प्राइस में उन फैसिलिटीज़ को ज़्यादातर पब्लिक तक प्रोवाइड किया जा सके। तो ये था हमारा फर्स्ट क्वेश्चन जो अक्सर आपके एग्जाम में आता है। इसके सभी पॉइंट्स इस क्वेश्चन का आंसर है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। अब इस टॉपिक से रिलेटेड जो सेकंड क्वेश्चन आता है वह वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। इस बार की मार्किंग स्कीम में भी वह क्वेश्चन आ रखा है। तो चलिए देखते हैं वह सेकंड क्वेश्चन कौन सा है। Write the contribution of public sector in the economic development of a country. तो यह इस चैप्टर का नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इस टॉपिक से रिलेटेड यही क्वेश्चन आता है। तो सबसे पहले इस क्वेश्चन का मीनिंग समझ लेते हैं। इस क्वेश्चन का मीनिंग है कि किसी भी कंट्री के इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए पब्लिक सेक्टर, ये गवर्नमेंट सेक्टर का क्या कंट्रीब्यूशन होता है, गवर्नमेंट सेक्टर ऐसा क्या करता है जिसकी वजह से उस कंट्री का इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो। तो चलिए देखते हैं इसका answer. In the public sector, the government owns most of the asset and provides all the services because public sector industries aim for social welfare and give all kinds of facilities to their society. जैसा कि हमें पता है कि पब्लिक सेक्टर में गवर्नमेंट ही सभी एसेट्स की ऑनर होती है, मालिक होती है और इस सेक्टर में आने वाली सभी इंडस्ट्रीज का जो मेन एम या मोटिव होता है वह होता है सोशल वेलफेयर। और इस तरह से वह पब्लिक को ज़्यादा से ज़्यादा फैसिलिटीज़ प्रोवाइड कराने की कोशिश करती है। Public sector human development index में एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। क्या करने में? Public को अच्छी health and education service provide कराने में। जैसा कि हमने अपने डेवलपमेंट वाले चैप्टर में पढ़ा था कि ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स या एचडीआई किसी भी कंट्री को इंडेक्स करती है या रैंक प्रोवाइड कराती है किसके बेस पर? उस कंट्री की हेल्थ एंड एजुकेशन सर्विसेज के बेस पर कि किस कंट्री में कितनी अच्छी हेल्थ और एजुकेशन सर्विसेज हैं। तो हमारा ये Public sector हमारी कंट्री में अच्छी हेल्थ और एजुकेशन सर्विसेज प्रोवाइड कराकर हमें ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में हाई रैंक भी प्रोवाइड कराने में हेल्प करता है। Public sector कंट्री में अच्छे स्कूल्स, अच्छी क्वालिटी के schools, specially elementary education provide कराता है। इसके अलावा Public sector Public को safe drinking water, housing facilities जैसी सुविधाएं भी प्रोवाइड कराता है। इन सब फैसिलिटीज़ के अलावा हमारी गवर्नमेंट पुअर पीपल्स को फूड एंड न्यूट्रिशन प्रोवाइड कराने के लिए फार्मर से फेयर प्राइस पर या एमएसपी पर ग्रेनरी खरीद कर राशन शॉप की हेल्प से पुअर पीपल्स को प्रोवाइड कराती है। तो इस तरीके से पुअर पीपल्स तक फूड प्रोवाइड कराने का काम भी हमारी गवर्नमेंट करती है। इसके अलावा गवर्नमेंट पीपल को electricity, water, communication facility, transport facility, postal facility जैसी सर्विसेज अफोर्डेबल प्राइस में प्रोवाइड कराती है, जिससे हमारी कंट्री के पीपल्स का लिविंग स्टैंडर्ड बेटर हो सके। नेक्स्ट जो गवर्नमेंट करती है वह करती है रीजनल इन डिस्पैरिटीज़ को या ऐसे स्टेट्स को जो इग्नोर्ड हो गए हैं या जिनका अभी पूरा तरह से डेवलपमेंट नहीं हुआ है, उन स्टेट्स का डेवलपमेंट के लिए न्यू इंडस्ट्रीज इस तरीके के स्टेट में स्टैब्लिश करके उन स्टेट्स को भी या डेवलप करने की कोशिश करती है। तो इस तरीके से आपने देखा कि Public sector Public को health, education, safe drinking water, housing facilities, low cost of food and nutrition food provide कराती है, लो कॉस्ट पर electricity, water, postal service, transport service, communication services जैसी बहुत सी services low and affordable price पर लोगों को कराती हैं। इसके अलावा ऐसे स्टेट्स का डेवलपमेंट करने में भी हेल्प करती है जो इग्नोर्ड हो गए हैं। तो इन सभी फैसिलिटीज़ में इन्वेस्ट करके Public sector हमारी कंट्री के इकोनॉमिक डेवलपमेंट को बढ़ाता है।
अब हम बात करेंगे difference between public and private sector, क्योंकि इस टॉपिक के बिना भी हमारा आज का टॉपिक इनकम्प्लीट है। चलिए बात करते हैं इन दोनों के बीच के डिफरेंस की। इस डिफरेंस को पढ़ने के बाद आपको दोनों ही Sectors में जो कुछ भी डाउट्स हैं वह भी क्लियर हो जाएँगे। तो सबसे पहला डिफरेंस डिस्कस करते हैं, private sector is control and manage by the government. On the other side private sector is controlled and managed by the individual or any group of individuals. It means पहला सबसे बड़ा डिफरेंस ये है कि private sector को कंट्रोल और मैनेज करने का जो राइट है वो गवर्नमेंट का होता है, जबकि private sector इंडस्ट्रीज में जो कंट्रोल एंड मैनेजमेंट पावर होती है वह किसी एक पर्टिकुलर इंडिविजुअल या ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल्स के हाथ में होती है। जैसे Public Sector इंडस्ट्रीज में इंडियन गवर्नमेंट उसकी ऑनर होती है, और private sector के अगर एग्जांपल देखें तो रिलायंस जिसके ऑनर है mister Mukesh Ambani. Second difference है the main aim of the sector is public welfare. On the other side the main aim of the private sector is to earn maximum profit. Second जो मेन डिफरेंस है वह यह है कि Public Sector का मेन मोटिव होता है Public वेलफेयर, जबकि private sector का मेन एम या मोटिव होता है मैक्सिमम प्रॉफिट अर्न करना। थर्ड डिफरेंस है government raise money for these services through taxes and provides us at reasonable cost. On the other side, we have to pay large amount of money to the individual and companies for these facilities. Third difference यह है कि जो ग-, Public Sector हमें सर्विसेज प्रोवाइड कराता है, उन सर्विसेज के लिए वह मनी टैक्स से कलेक्ट करता है और उस सर्विसेज को हमें रीजनेबल कॉस्ट पर प्रोवाइड कराता है, जबकि private sector जो है वह हमें सारी सर्विसेज हमारे दिए हुए ही लार्ज अमाउंट के पेमेंट के बदले में करता है। मीन्स हम private sector की सर्विसेज को यूज़ करते हैं और यूज़ के लिए हम उसे लार्ज अमाउंट ऑफ मनी देते हैं, बहुत ज़्यादा मनी हम पे करते हैं और उसके बदले में वह हमें सर्विसेज प्रोवाइड कराता है। जबकि Public Sector जो है हमसे टैक्स कम लेता है और उस टैक्स के बदले में हमें रीजनेबल कॉस्ट पर वही सर्विसेज प्रोवाइड करता है। फोर्थ रीजन है the sector provide basic facilities like education, health, food and security to the people. On the other side the sector provides consumer goods to the people like AC, car, refrigerator, TV, private schools, hospitals etcetera. करके आप अगर एग्जाम्पल देखेंगे तो Public सेक्टर हमें बेसिक फैसिलिटीज़ प्रोवाइड कराता है। बेसिक फैसिलिटीज़ मतलब जो हमारे जीने के लिए सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हैं, जैसे कि education, health, food and security. जबकि private sector हमें ऐसी सर्विसेज प्रोवाइड कराता है जो कंज्यूमर गुड्स जिसे कहते हैं या जो हमारी लाइफ को लग्जीरियस बनाती हैं, जैसे AC, car, refrigerator, TV, private schools and hospitals, जिसमें हमें ज़्यादा मनी इन्वेस्ट करनी पड़ती है। अब हम देखते हैं इन दोनों ही Sectors के कुछ एग्जाम्पल्स। से Public सेक्टर में आता है Indian railway, post office, the BSNL, SAIL, NTPC, BHEL etcetera. अगर हम private sector इंडस्ट्रीज की बात करें, Reliance, TISCO, Mahindra and Mahindra, HDFC, Samsung, Infosys, Hindustan Lever, ITC etcetera. तो ये थे कुछ important difference between public sector and private sector. तो बच्चों, ये था हमारा आज का topic sector of Indian economy chapter का। यह इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक है। नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे हिस्ट्री का chapter 3 nationalism in India. Thank you, thank you so much.